Welcome back everyone, welcome to civil services study. Test number 158 लगाते हैं यूपीपीसीएस के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं, फोकस करेंगे इंडियन पॉलिटी के प्रश्नों पर। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। बताइए निम्नलिखित अधिकारों में से कौन से अधिकार भारत में सभी व्यक्तियों को उपलब्ध नहीं है? सभी व्यक्ति का मतलब क्या है? जो विदेश से आए विदेशी नागरिक भारत में विचरण कर रहे हैं और भारत के तो हैं ही। तो अब पहले उसको छांट लेते हैं जो केवल भारतीय को उपलब्ध है, मतलब जो केवल दोनों को उपलब्ध है। ठीक है, तो विधि के समक्ष समानता भारतीयों को भी है, विदेशियों को भी है। भेदभाव के विरुद्ध अधिकार केवल भारतीयों को है। देश भर में स्वतंत्र भ्रमण की स्वतंत्रता केवल भारतीयों को है। चुनाव लड़ने का अधिकार भी केवल भारतीयों को है। ठीक है ना, बिना वीज़ा के कहाँ घूम सकते हैं वो, वीज़ा पासपोर्ट के। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दो, तीन और चार हो जाएगा। ठीक है, मतलब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो संविधान के अनुच्छेद चौदह में उल्लेखित है कि विधि के समक्ष समानता का मौलिक अधिकार भारत में नागरिकों सहित सभी व्यक्तियों को उपलब्ध है, यानी विदेशी नागरिकों को भी। देखिए पंद्रह अनुच्छेद और सोलह अनुच्छेद कई बार बताया है, उन्नीस आपको याद रखना है, उनतीस और तीस ये जो पांच अनुच्छेद हैं ये केवल भारतीय को उपलब्ध हैं, इनके अलावा जो बचे भारतीय और विदेशी दोनों को। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त निम्न में से कौन से अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध हैं? मतलब विदेशियों को भी उपलब्ध हैं और भारतीयों को भी उपलब्ध हैं। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता केवल भारतीयों के पास है। किसी देश के किसी भी भाग में घूमने और बस जाने का अधिकार केवल भारतीयों के पास है। संपत्ति अर्जित भारतीय करेगा, विदेशी नहीं। संवैधानिक निराकरण का अधिकार भारतीयों के साथ साथ विदेशियों को भी है। तो भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त संवैधानिक निराकरण या संवैधानिक उपचारों का अधिकार गैर नागरिकों को भी उन्हें प्राप्त मूल अधिकारों के संदर्भ में उपलब्ध है। अन्य तीनों अधिकार केवल देश के नागरिकों को ही उपलब्ध हैं, भारतीय नागरिकों को। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। भारतीय संविधान मान्यता देता है केवल भाषाई अल्पसंख्यकों को, केवल धार्मिक अल्पसंख्यकों को, धार्मिक भाषाई दोनों को, धार्मिक भाषाई निराजातीय अल्पसंख्यकों को। निराजातीय अल्पसंख्यकों को भारत का संविधान मान्यता नहीं देता, धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को देता है। तो सी उत्तर लगाना उचित रहेगा। तो भारतीय संविधान धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को मान्यता देता है। संविधान के अनुच्छेद तीस के तहत धर्म या भाषा के आधार पर सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन का अधिकार दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को समान अवसर की समानता की प्रत्याभूति प्रदान करता है? अनुच्छेद पंद्रह में तो आपको पता क्या पता ही है क्या होगा, पता ही होगा कि क्या है। ठीक है, किसी के धर्म, मूल, वंश, जाति के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। इस पर मूवी भी बनी है, मुख्य भूमिका में है आयुष्मान खुराना। क्वेश्चन आंसर भी हो जाएगा इसका सोलह का एक और सोलह का दो, इसमें ही है ना अवसर की समानता। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद सिक्सटीन ए और सिक्सटीन बी यानी सोलह का ए सोलह दो के तहत राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता की प्रत्याभूति प्रदान की गई है। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार फंडामेंटल राइट्स कब बनाया गया?
शिक्षा का अधिकार वर्तमान में एक मौलिक अधिकार है एक अप्रैल 2010 से, अनुच्छेद 21 का का। तो भारतीय संविधान में संशोधन करके एक अप्रैल 2010 से शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार हो गया। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया है और कहाँ से ली गई है ये? यूएसए से, आर्टिकल 21। तो अनुच्छेद 21 में प्रयुक्त विधि द्वारा सम्यक प्रक्रिया पदावली को उसी अर्थ में प्रयुक्त किया गया है जिस अर्थ में अमेरिकन संविधान में सम्यक विधि प्रक्रिया शब्दावली का प्रयोग किया गया है। बंदी प्रत्यक्षीकरण, ठीक है, बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा किस अनुच्छेद में प्रदत्त है? देखिए 15 में तो है नहीं, 17 में अस्पृश्यता का अंत है, ठीक है, इसमें होगी 22 में। तो अनुच्छेद 22 में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान किया गया है। किसी व्यक्ति को जो गिरफ्तार किया गया है, ऐसे गिरफ्तारी के कारण से यथाशीघ्र अवगत कराए बिना अभिरक्षा से निरुद्ध नहीं किया जाएगा या अपनी रुचि के विधि व्यवसाय से परामर्श करने और प्रतिरक्षा करने के अधिकार से उसको जो है वंचित नहीं रखा जाएगा। आसान भाषा में समझें, अगर आप किसी को गिरफ्तार कर रहे हो, पुलिस ही गिरफ्तार करती है तो उसको कारण बताओ क्यों गिरफ्तार किया है, ठीक है। 24 घंटे के भीतर या 24 घंटे के बाद जो है मजिस्ट्रेट के सामने उसको प्रस्तुत किया जाए, ठीक है, और अपनी मनमानी का वकील करने की उसको जो है छूट दी जाए। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, खाना भी दिया जाए उसको। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता? बौद्धों को करता है, जैनों को करता है, सिखों को करता है, पारसियों को नहीं करता। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 के प्रयोजनों के लिए हिंदू जो शब्द है उसके अंतर्गत बौद्ध आते हैं, जैन आते हैं, सिख आते हैं, जबकि पारसी इसमें सम्मिलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस प्रलेख, प्रलेख का मतलब है रिट, को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना जाता है? यह है हॉबिस कॉर्पस, मतलब बंदी प्रत्यक्षकरण इसको बोलते हैं। तो बंदी प्रत्यक्षकरण प्रलेख को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना जाता है। उस व्यक्ति के संबंध में न्यायालय द्वारा जारी आदेश है जिसे दूसरे द्वारा हिरासत में रखा गया है, ठीक है, किसी दूसरे के द्वारा, मतलब पुलिस के द्वारा। इसके द्वारा बंदी बंदीकरण अधिकारी को आदेश दिया गया है कि जिसने बंदी बनाया है, ठीक है, कि बंदी को निश्चित समय के भीतर जो है न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करे, ठीक है। ये रिट उसके संरक्षण के लिए होती है, पता चला पुलिस उसको मतलब एनकाउंटर कर दे उसका। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद में कब पारित किया गया है? या आपको लगता है कि मेरी जान को खतरा है तो आप जाके जो है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट अपने लिए निकलवा सकते हो। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद में कब पारित किया गया? 1976 में, 1976। तो बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद में 1976 में पारित किया गया, जिसका उद्देश्य केवल बंधुआ श्रमिकों को मुक्त करना ही नहीं बल्कि उनके पुनर्वास की व्यवस्था करना भी है। निम्नलिखित कथनों में से कोई स्टेट, एक स्टेटमेंट ही करेक्ट है। अधिकार नागरिकों के विरुद्ध राज्य के दावे हैं। अधिकार मतलब मौलिक अधिकार की बात हो रही है। अधिकार वे विशेष अधिकार हैं जो किसी राज्य के संविधान में समाविष्ट हैं। अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं। अधिकार अधिकांश लोगों के विरुद्ध कुछ नागरिकों के विशेष अधिकार हैं। देखिए, अधिकार जो हैं वो राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं, याद रखना, ना कि नागरिकों के विरुद्ध राज्य के। सी है इसका आंसर। तो अधिकार मानव व्यक्तित्व के समग्र विकास की अनिवार्य अपेक्षाएँ हैं। इनके अभाव में मानव का बौद्धिक, नैतिक, आध्यात्मिक और अलौकिक उत्थान बाधित हो जाएगा एवं मानव जीवन पशुवत हो जाएगा। यह राज्य कार्यवाही के विरुद्ध प्रत्याभूति मतलब गारंटी है। अतः अधिकार जो है राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं। सेवा के अधिकार की अवधारणा कहाँ प्रारंभ हुई? अमेरिका में या ग्रेट ब्रिटेन में? सेवा के अधिकार की अवधारणा कहाँ से ली है भारत ने? ग्रेट ब्रिटेन से। तो देखिए, सेवा के अधिकार की अवधारणा ग्रेट ब्रिटेन में प्रारंभ हुई। इसका तात्पर्य उस अधिकार से है जिसके तहत राज्य एक निश्चित अवधि के भीतर लोक सेवाएँ देने की गारंटी देता है। इसे सिटीजन चार्टर भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेशन भारत के संविधान में है, किसमें है? प्रस्तावना या प्रियम्बल में नहीं है, मौलिक अधिकारों में नहीं है, चौथी अनुसूची में नहीं है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों या तत्वों में। तो कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में किया गया है। यह संविधान के भाग चार में है। यह क्या? राज्य के नीति निर्देशक तत्व और अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन के भीतर ये हैं। और इनमें जो आर्टिकल है कल्याणकारी राज्य वाला वो है अनुच्छेद उनतालीस। ठीक है, तो भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा आर्टिकल थर्टी नाइन में वर्णित है। थंबनेल पर प्रश्न पूछा है ये वाला। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्वों की प्रेरणा हमें किस देश के संविधान से मिली है? आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन आयरलैंड से मिली है। तो भारतीय संविधान में सम्मिलित है नीति निर्देशक सिद्धांत, इनको बोलते हैं directive principle of the state policy, हमें वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस के आयरलैंड के संविधान से प्राप्त हुई। आयरलैंड के संविधान से अनुसरणीय इस भाग पर जो है फेबियनवाद, समाजवाद, उदार लोकतांत्रिक विचारधाराओं का और गांधीवाद, मानव अधिकारों की सार्वत्रिक घोषणा आदि का जो है व्यापक प्रभाव पड़ा।
ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस में आयरलैंड के संविधान से। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है ये, राज्य के नीति निषेध सिद्धांतों को भारतीय संविधान में सम्मिलित किए जाने का उद्देश्य क्या है? राजनैतिक प्रजातंत्र को स्थापित करना नहीं, सामाजिक प्रजातंत्र को स्थापित करना भी नहीं है, गांधीवादी प्रजातंत्र को स्थापित करना भी नहीं है, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना है। ठीक है, तो ये हो सकता था अकेला, लेकिन इसमें उत्तर करेक्ट नहीं होता, डी इसलिए आंसर इसका। तो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। याद रखना, राजनीतिक नहीं है इसमें। यह उद्देश्य एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना में सहायक है, जिसका संविधान निर्माता एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए प्रावधान करना चाहते थे, जिन्होंने बनाया संविधान। ठीक है, तो एक बार इसकी प्रैक्टिस कर लेना। आज की डेट का ये चौथा टेस्ट था यूपीपीसीएस का, और शुरू के दो एक टेस्ट में पंद्रह और इसमें पंद्रह, यानी हो गए प्रश्न तीस, और दो में बीस बीस हैं। ठीक है, तो यानी सत्तर प्रश्नों की प्रैक्टिस आज हुई है, चार तीन सात। ठीक है।